बिद्वान जी मानि अध्यक्ष मौद है हम आपका अभिनन्दन करते हैं, आपका स्वागत करते हैं, आपको बधाई देते हैं कि एक ऐसा व्यक्तित्व जो छे बार विधान सभा का सदस्ट रहा है ऐसा व्यक्तित्व जो तीन बार इस प्रदेश का मुख्यमंत्री रहा है एक ऐसा व्यक्तित्व जिसके बारे में कहा जाता है कि वो साद्गी, सरल्ता, विनम्रता की पतिमूर्ती है और इस समय तो लगभा की सदन में तीनों प्रमुखे की सभाव के हैं विदान सबाद जक्ष जी मुख्यमंत्री जी और नेटा पतिपच्छ जी लगभग तीनों का सभाव एक जैसा है सरल्ता, विनम्रता, साद्गी और मुझे लगता है तीनों के ये सभाव मिलकर क्योंकि पूरे देश में 36 गर के सदन ने अपनी एक गरिमा बनाई हमारे सदन में कभी बजट का गिलर्टिन नहीं हुआ हमारा सदन का भी संशिप्ट में समाप्त नहीं हुआ हमारे सदन ने हमेशा पूर्ण गरिमा प्राप्त की है हमारे सदन ने हमेशा पूरा अपना काम किया है और आपका जैसा व्यक्षित यहां पर बैठा है बहुत से नए सदस्य आये हैं मैं नए सदस्यों को भी सुपकामना ही देना चाहता हूं उनको भी बधाई देना चाहता हूं क्योंकि ये सदन हम लोग अखाड़े से आये हैं हम लोग कुस्ती लड़कर आये हैं परंतु ये सदन में सब सदस्य हैं अगर वो मुख्यमंत्री ज जायसा विधायक हैं, सदन की एक गरिमा है, सदन का एक विश्वास है, सदन का एक अपना उच्च स्थान है, और हम सब को मिलकर, मानी अद्यक्ष जी हम सब के सरक्षक हैं, हम सब को मिलकर छत्तिसगर की इस सबसे बड़ी पंचायत की गौरो गरिमा को हम कैसे बढ़ा सकते हैं पूरे देश में हम कैसे इस सदन के बारे में पूरे देश में कहीं नियम नहीं है कि वैल में आने से समय निलंबित हो जाएंगे यह पहला सदन है यहाँ पर वैल में आने से समय निलंबित होने की परंपरा है और इस सदन के उच्छे परंपराओं को माननी हमारे नौनिर्वाचित अज्जक्ष डॉक्र रमन सिंगी के नेट्टितु में हमको सबको पूरे सदस्यों को नए सदस्यों को सबको सरक्षन मिलेगा माननी नेता पतिपक्ष जी मैं पहले बोल चुका हूँ कि आप भी उसी सभाव के हैं जिस सभाव के माननी अद्यक्ष जी हैं माननी मुख्यमंत्री जी हैं तो निश्चित रूप से कटाच होंगे आरोप प्रत्यारोप भी होंगे परंतु उसके बीच में हम सब रास्ता निकाल कर इस सदन को अच्छे तरीके से चलाएं चत्तिसगर के भविश्य को बनाने के लिए चत्तिसगर के विकास के लिए विकास सिल चत्तिसगर को विक्सिक चत्तिसगर बनाने के लिए हमारी ये चत्तिसगर की सबसे बड़ी पंचायत माननी अज्यक्छी जी के नित्टितु में ऐसा काम करेगी कि अभी तक जो काम हम नहीं कर पाए इस सस्ट्रम विधान सभा है, इस सस्ट्रम विधान सभा के उचाईयों तक पहुंचे, माननी हमारे नौनिवराकित अज्यक्ष रमान सिंगी के नित्कितों में, मैं उनको बहुत-बहुत सुपकामनाई देता हूँ, बधाई देता हूँ, उनके स्वस्त और दिर्ग जीवन क कामना करता हूँ, उनके सभी नए सज़स्यों को बहुत-बहुत सुपकामनाई देते हुए, कि हम सब मिलकर इस सदन की गरिमा को बढ़ाएंगे, बहुत-बहुत धन्यवाद, जै हिंज, जै चत्यश्ट्रम वाननी अध्यक्ष मोदे, यह बहुत अध्भूस्त नयोग है, इस सदन में आप, आपको तो माननी अध्यक्ष कहने में प्रिक्टिस करनी पड़ेगी, गवरी संकर जी जब अध्यक्ष होते थे तो कई बार हम लोग गवरी भिया कह देते थे उसको, तो धीरे-धीरे वो अध्यक्ष महोते हैं स्वभाव में आया, अभी आपको अध्यक् आप, आप माननी नेता प्रतिप्वक्ष और माननी सदन के नेता में अध्यक्ष समानता है, गुणों का तो उनलेक माननी बिरिज महंजी ने किया, पर आप लोग अपनी अपनी पार्टी के अध्यक्ष रहे, विधायक भी रहे, लंबे समय तक विधायक रहे, सांसद भी रहे, डाक्टर साहब एकी बार रहे, लेकिन आप दोनों तो तिन-तिन चर-चर बार सांसद रहे, फिर डाक्टर साहब बोल दिया भी, माननी अध्यक्ष जी एकी ब को मिलेगा मानिय अध्यक्ष महुदे जस्पूर हाल से लेके अब तक की आत्रा के आफ साक्षी रहें कुछ कालखंड को छोड़के 36 गर ने इस विधान सभा ने आप लोगों के नेत्रित तुमें बहुत सारे नए कानूनों को जन्म दिया जो भारत के और जिसके आफ साक्षी और नेत्रित तु करता भी रहें चाहे वो स्वक्षता का कानून हो चाहे खादान्य सुरक्षा का कानून हो चाहे उसको क्या बोले उसको इंक्रोच्मेंट के खिलाफ कानून हो बहुत सारे ऐसे कानून थे इसकील हमारा अधिकार हो ऐसे कानून ये कानून हिंदुस्तान में पहली बार 36 गड़ की विधान सभ में पारित हुए और ये समू उसका गवा है माननी अध्यक्ष महुदे मैं आपके साथ साथ आपके आज के नो निर्वाचित हमारे माननी नेता प्रतिपक्ष जी सीधे सारे साधे सरल तो कहा आपके गुनों का उलेख लेख मेलने है कहा कि आपको चौदुवां सदस से बनाए एक सुनहरे भविष्य की स्वास्त की सब की कामना और हमारे विधायक दल के नेता और सदन के नेता माननी विश्टूदे उसाय जी भी आज पहली बार सदन में हैं उनके लिए भी पूरे सदन की और से हमारे विधायक दल की और से सब की और से कामना करते हैं और इसकी महान परमपरा कुछ परमपराओं का उलेक मानने बिरिज मुहंजे ने उलेक किया गिलोटिन से लेके एक बार हमने किरुना में गिलोटिन से पास किया है बजट को उसको वास्ताव में उधारन नहीं माना जाना चाहिए ये एक मातर विधान सभा है जो कोरम के अभाव में कभी स्थागित नहीं हुई है अस तक ऐसे ऐसे बहुत सारे बहुत सारी परमपराएं हैं जो अपने आप में छोटी विधान सभाव में पूरे देश में जानी जाती है सचेतक के सम्मिलन में एक बार का उनलेक करते तहुमें मैंने आउगत कराया एक बार कि 36 गड़ विधान सभा की अधिक्तम बैठक अंठावन दिन हुई है उसकी अनुसंसा थी 45 से 50 दिन तक अधिक्तम हो जाए छोटी विधान सभाओं का तो 36 गड़ की अधिक्तम बैठक अ कैसे कर लेते हैं पर यह बात हमने बताई और यह भी बताया कि 24 गंटे लगातार बैठने का रिकार्ड है कि हम सुबह से लेके साम तक और रविवार के दिन भी विधान सभा बैठी है यह ऐसे रिकार्ड है जो कभी दूसरे विधान सभाओं में नहीं बने तो माननी अध्य कि जनता के लिए इतिहासी का उसर और इतिहासी सेवा 36 गड़ की जनता के लिए सदन पवित्र सदन के माध्यम से कर पाएंगे आपके प्रती बहुत सद्भावना व्यक्त करते हुए मैं अपनी बात समाप्त करता मानी भुपेज वहिर मानी अध्यक्ष महुदाय स्वरु सम क्यातरा आपकी रही मध्वर्देश के नहीं सदस के रूप में लोग सबा सदस और राज मंतरी के रूप में और फिर फिर छत टेज गड़ में लगातार मुख्य मंतरी के रूप में 15 साल आपका कार का रहा है अध्यक्ष महुदाय आपका बहुत सुधेर राजनिती का मैं ने परंपराय भी इस्थापित इस पवित्र सदन ने किया है उसमें बड़ा योगदान आपका रहा है अध्यक्ष महुदै अब भूमकाइब बदल गई है पहले जब यहां बैठते थे हम लोग जब इधर रहते थे तो खोग तेज आक्रमन करते थे जब रिजल्ट आया तो मैं सोच रहा था कि अकेले ही भूत पूर मुक्ष मंत्री रहूंगा लेकिन आपने रहने नहीं दिया विश्वी दुए साय जी रहे हम लोग दो भूत पूर मुक्ष मंत्री हो गए अब आपकी भूमका वहां हो गई अध्यक्ष महुदै तो बदल गई मेरी भी भूमका बदल गई तो पुराना हिसाब किताब बराबर हो गया है क्योंकि बराबर आप नहीं रखेंगे और आप वहां बैठे हैं और हमारे तरफ नजरी नियायत नहीं होगी तो हम लोग वो तो बड़ा मुश्किल होगा राजे इंतिसास सुक्ली जी इधर उधर की बात ना कर ये बता कि कारवा क्यों लूटा अभी बहुत समय है इसके बारे में चर्चा करेंगे हम लोग सिर्फ 15 थे आप तो 35 के साथ हो 5 पंद्रह ठे लेकिन हमारे अध्यक भूट पुर्यओ से अपमोग देते थे वही याद दिला रहें हमारे नेता जी ने भी याद दिला है lorsque मैं भी आद दिला रहा हूं फंद्रह होने के बहुजुद भी आपको हम लोगें से ज्जादा समय मिलता था और हमेशा सिकायत हम लोग करते थे अद्ध्यक जी कक्ष में जाकर कि 15 होने के बाद 14 होने के बाद 13 होने के बाद भी इनको ज्यादा समय देते हैं उसी के नतिज़ा है क्या अब हम लोग 35 है कम नहीं है मानि अद्ध्यक्ष महुद है कि आसंदी में चाहे डाक्टर राजन प्रसाथ सुकल जी हो प्रेम पकास पांडे जी हो धरमलाल कौसिक जी हो गोरी संकर अगरवाज जी हो और आखरे में डाक्टर चरंदास महंजी रहें सभी ने विपक्ष को के आवाज को बराबर सदन में रखने का आउसर पदान किया है यह परमपरा हमारी 36 गड़ विदान सबक रही है और अध्यक्ष मौद है आप से भी यह अपेक्षा जो परमपरा हमारे पूर अध्यक्षों ने बना के रखा है उसे आप जारी रखेंग सभी सदस्यों को बढ़ाए देता हूं खासकर नए सदस्यों को बहुं सारे पुराने सदस्यों को बिच्छडे भी हैं नए सदस्यों मैं सबका स्वागत करता हूं और अध्यक्ष महुद है भाभी जी वी सवसर पर है मैं उनका भी स्वागत अब नंदन करता हूं पुरे प एक ऐसा व्यक्ति आज हमें अध्यक्ष के रूप में प्राप्त हुआ है जो सालींता सिस्टता स्वम्यता का अथा सागर है और सागर अपनी मर्यादा भी कभी नहीं तोड़ता है अध्यक्ष महुद्ध है मैं उम्मीद करता हूँ कि 36 सुनामी बाहर से आके सागर को दवाओ नहीं डालेगा सागर तो सांत रहता है लोगों के लिए अकरसन का केंदर रहता है आपका लंबा राजीती कन्भाव है देख्ष मुद्ध है आप विधायक थे मध्यप्रदेश में आप लोकसभा के सदस्व बने अटल विहारी बाच्पई जी के मंत्री मंदल में मंत्री बने फिर ढ़ाई साल बाद आपको इस्तीफा मांगा गया आपने इस्तीफा दिया आपको प्रदेश भेजा गया आप प्रदेश अध्यक्ष बने भाच्पा के फिर आपने 15 साल तक के इस प्रदेश की सेवा क चाउरवाले बाबा के रूप में आप पूरे जाने और पहचाने जाते हैं फुट के बारे में जो एक्ट आपने बनाया है वो देश में एक नजीर और मिसाल भी बनी हुई है अद्यक्ष महुदे मेरा कहने कासा सिर्फ ये है कि आप जिस भी पत पर बैठते हैं उसे पूरी सालीनता से और पूरी गंभीरता से आप निभाते हैं आप उस पद की सोभा बढ़ाते हैं हमारे 36 गड़ की विधान सभा का ये सोभाग्य है कि यहां के और भी आपके पहले जितने माननी अध्यक्ष रहे हों चरंदास जी से लेकर के राजिन पसास सुकल तक उन सभी ने अपने दाइतों का बखोवी निर्वन किया 36 गड़ की विधान सभा में कभी भी इतनी ज़्यादा दूरी तक के बहस मुभाहसा का माहल नहीं बना जिसमें कटुता और गंड़गी हो आपको तो माननी अध्यक्ष मोंदे मुख्यरंद्री के रूप में सदन में आप विपक्ष का जवाब देते रहे हैं और जब आप विपक्ष में भी बैट करके